स्टार्ट करते हैं गाइस सबसे पहले एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट न्यूज़ से। तो आयरन शेक के बारे में आपको पता ही होगा, wwe में लेजेंड रहे हैं, 81 साल में अभी इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं। ये बात हमको इनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू पता चली जब इनके घर वालों की तरफ से ये बात सामने आती है। अब इसके बाद क्या था, जो सारे wwe के सुपरस्टार्स हैं उनको wwe उन्होंने इस बात को बताया कि आयरन शेक अब इस दुनिया में नहीं रहे। wwe के अंदर आपको पता होगा करियर काफ़ी ज़्यादा काफ़ी मेमोरेबल मूवमेंट रहे हैं, इवन हॉल ऑफ फेमर का जो खिताब है वो भी इनको मिला हुआ है। तो rest in peace to his soul, और उम्मीद करते हैं कि जो फैमिली है वो इस हार्ड टाइम से आगे बढ़ जाए और ज़्यादा उनको इस चीज़ में प्रॉब्लम ना हो। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और ये पॉल हेमन से रिलेटेड है। ये गाइस काफ़ी इमोशनल है। अब आपको पता होगा 2018 में एक ऐसा सेगमेंट हुआ था जहाँ पे ब्रॉक लेसनर के बारे में बात करते हुए पॉल हेमन रोने लगे थे। जब पॉल हेमन की बातों का ब्रॉक लेसनर ने रिप्लाई करना, रिस्पॉन्ड करना छोड़ दिया था, तो उसके बाद रेने यंग के साथ उनका एक बैक स्टेज इंटरव्यू होता है जिस पर व्यूज़ भी 2 मिलियन से ज़्यादा है यूट्यूब में। तो वहाँ पर पूरे आंखों में आंसू आए हुए थे पॉल हेमन के। सब लोग सोच रहे हैं भाई कितने अच्छे एक्टर हैं पॉल हेमन। अब जाके पॉल हेमन ने उसके पीछे की सच्चाई बताई है। पॉल हेमन ने यह कहा था कि क्योंकि मुझे पता था उस सेगमेंट की नीड क्या है, तो मुझे वैसा दिखना था, तो मैंने अपना वो वाला सूट उस दिन पहना था जो मैंने अपने फादर के फ्यूनरल में पहना था। और ये पहली बार था कि मैंने उस सूट को बाहर निकाला था, क्योंकि एक्चुअल में उस चीज़ को फील करना चाहते थे पॉल हेमन, क्योंकि जब भी वो अपने फादर के बारे में बातें सोचते हैं उनको पता ही है कि वो इमोशनल हो जाते हैं, और इसलिए वो वो वाला सूट उस सेगमेंट में पहने हुए थे। अब सोचो यार किस लेवल पे पॉल हेमन काम करते हैं रियल, मतलब यहाँ तो सोचो भाई मूवीज़ वगैरह बनती है हॉलीवुड बॉलीवुड में, कोई इतना अपने कैरेक्टर पे ध्यान नहीं देता जितना पॉल हेमन एक 5 मिनट के सेगमेंट में ध्यान दे रहे हैं, मतलब ताकि उनके जो इमोशंस हैं वो असली बाहर आए। इस वजह से उन्होंने वो वाला सूट पहना था जो कि उन्होंने अपने फादर के फ्यूनरल में पहना था। इससे हमको ये पता चलता है कि क्या किस अल्टीमेट लेवल की डेडिकेशन है पॉल हेमन के अंदर यार, कि सोचो वो इतनी अपनी इमोशनल चीज़ को ऐसे कनेक्ट करते हैं, और इसके लिए भाई जिगरा भी चाहिए। तो इसके लिए तो भाई सल्यूट है, कितने सल्यूट हैं वो तो आप बताना मुझे कमेंट सेक्शन में, आपका इसके बारे में क्या थॉट है। मतलब मेरे तो सोच के समझ के परे निकली है बात जब मुझे पॉल हेमन के बारे में पता चली है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं, और ये आपके लिए खुश होने वाली बात है क्योंकि इस साल में आपको wwe के अंदर नए स्टेज देखने को मिल जाएंगे। अब ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि wwe की नई कॉन्ट्रैक्ट डील साइन होंगी, टीवी डील साइन होंगे, तो उसके अंडर काफ़ी सारी चीज़ें फॉल करती हैं और काफ़ी कुछ आपको चेंजेस भी देखने को मिलेंगे जिस तरीके से आप रॉ एंड स्मैकडाउन को कंज्यूम करते हो। एग्जैक्टली तो थोड़ी बहुत ही बातें आई हैं, धीरे धीरे अगर इसके बारे में मुझे कुछ और पता चलेगा तो मैं आपके साथ भी शेयर कर दूंगा। अगली स्टोरी गाइस डीमन बैलर से रिलेटेड है, और wwe में जो लोग हैं वो खुश नहीं हैं जिस तरीके से डीमन बैलर को दिखाया जा रहा है कि भाई ये बंदा काफ़ी ज़्यादा वीक है और अब किसी को वो इतना ज़्यादा कोई खास डीमन वर्जन नज़र आता भी नहीं है। अभी जैसा आपको पता ही है Seth Rollins और जो बैलर है उनका match possibly Money in the Bank में होने वाला है वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के लिए। तो ऐसे में कुछ ऐसी बातें आ रही थी कि क्या डीमन बैलर वो सुपरस्टार हो सकते हैं जो कि मैच करेंगे Seth Rollins के साथ में, लेकिन डीमन बैलर के बारे में यहाँ पर फिलहाल ये अपडेट है ना कोई ऐसा रूमर है कि डीमन बैलर उतरेंगे अभी, क्योंकि डीमन बैलर का जो कैरेक्टर है वो खुद ही कुछ ऐसा नहीं है और wwe खुद अब उसको वीक समझती है। I think वो Roman reigns से जो वो हारे थे मेरे ख्याल से लाना नहीं चाहिए था, वो गलत डिसीजन था, क्योंकि उससे ऐसा नहीं हुआ कि Roman reigns को कोई बहुत तगड़ा फायदा हो गया कि भाई Roman Reigns तो भाई हरा दिया उन्होंने डीमन को, उल्टा नुकसान और हो गया डीमन बैलर का। अब इसके बारे में आपके क्या थॉट्स हैं वो आप मेरे से शेयर कर सकते हो। Roman Reigns ब्लड लाइन वाला जो पूरा सेगमेंट हुआ था जहाँ पे वो जिमी ऊसो ने बजाया था, उसके बाद सोलो सिकोवा ने बजा दिया। अब इसके बारे में जो wwe के सोशल मीडिया पर रीच पहुंची है भाई वो कुछ अलग ही लेवल की है। आप लोग इस ट्वीट में देख सकते हो, ये जो सेगमेंट है इसने 40 मिलियन से ज़्यादा जो व्यूअर्स हैं वो wwe के प्लेटफॉर्म पे गेन किए हुए हैं। Most socially watched segment of the year, मतलब आप सोच सकते हो भाई कितना ज़्यादा फैंस ने इस चीज़ को देखा और देखने के साथ साथ इस चीज़ को पसंद भी किया है। हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ। और क्या ऐसा हो सकता है कि कोडी रोड्स की वाइफ ब्रांडी रोड्स भी wwe कंपनी में आ जाए? अभी आपको पता ही है वो जो सेगमेंट हुआ था जहां पर कोडी रोड्स के सामने रिया रिप्ली आ जाती है और वो इसलिए डोमिनिक को मार नहीं पाए, तो इसके बारे में ब्रांडी रोड्स ने कहा था कि अगर कोडी रोड्स हिट नहीं कर रहे उन्हें तो मैं आके रिया रिप्ली को हिट करने वाली हूँ। तो क्या इसका मतलब ये है कि ब्रांडी रोड्स भी wwe कंपनी में आ जाएंगी? एक टाइम पे ये दोनों ही सुपरस्टार जो AEW कंपनी के अंदर हुआ करते थे, हालांकि अब दोनों ही सुपरस्टार वहां पर नहीं है। इवन इनिशियली हम लोगों ने रूमर सुने भी थे कि कोडी रोड्स नहीं आएंगे, साथ में उनकी वाइफ भी आएंगी, बट वो चीज़ एक्चुअल में हम लोगों ने देखी नहीं। तो क्या हो सकता, क्या पता ये चीज़ आपको फ्यूचर में देखने को मिल जाए। मनी इन द बैंक के बारे में इस समय जो सबसे बड़ा रूमर है वो है कि एलए नाइट इस मैच को जीतने वाले हैं। अब गाइज ऐसा हो सकता है कि सारे फैंस का पप्पू पोपट कट जाए। क्या बात है? बात यह है कि रिंग साइड न्यूज़ ने ये बताया कि उन्होंने wwe के क्रिएटिव लोगों के पास जाके इस चीज़ को पूछा कि क्या एलए नाइट लैडर मैच जीतने वाले हैं, तो इस पर उनका कहना ये था कि सब लोगों के बात कहने दो, क्योंकि जो एंड में रिजल्ट होगा उसके बाद सारे के सारे लोग स्टूपिड दिखने वाले हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि जहां दुनिया सारी बात कर रही है कि एलए नाइट मैच को जीतेंगे, लेकिन एक्चुअल में wwe ने कुछ और इस मैच का फिनिश प्लान किया है। तो अगर ऐसा कुछ होने वाला है तो देखने में मज़ा आएगा, क्योंकि जब सडन ऐसा कोई डिफरेंट चीज़ होती है और वो हम सुन नहीं रहे तो फिर उसको देखने में काफ़ी मज़ा आता है। देखते हैं इवेंचुअली wwe किसको डिसाइड करती है मनी इन द बैंक के विनर के लिए। अगली स्टोरी गाइस एज से रिलेटेड है और स्कोशिया बैंक एरिना जो कि टोरंटो में स्मैकडाउन होने वाली है, वहां पर ऑफिशियली एडवर्टाइज कर दिया गया है 18 अगस्त के स्मैकडाउन के शो के लिए कि एज वहां पर अपीयर होने वाले हैं। मतलब कि आपको पता ही है जो एज का होम टाउन है वो कनाडा ही है, तो वहां पर जब स्मैकडाउन हो रही है तो वहां के लिए अभी से एज को एडवर्टाइज कर दिया गया है। अभी ये कहा था एज ने कि नेक्स्ट ईयर वो अपने ही क्राउड के सामने रिटायर होना चाहेंगे, तो बहुत सारे लोग ये भी स्पेकुलेट कर रहे हैं कि भाई कहीं ये स्मैकडाउन का वो एडिशन तो नहीं होने वाला जहां पर एज फाइनली अपनी रिटायरमेंट कर देंगे, क्योंकि उन्होंने ये कहा था उनका ज़्यादा कोई wrestle करने का प्लान नहीं है। इवन उन्होंने ऐसा हिंट भी किया था कि 2023 में जाके वो रिटायर होंगे। तो फिर देखते हैं क्या सीन बनता है इसको लेके। अभी Twitter पर wwe ने एक फोटो नहीं एक वीडियो डाली है जहां पर जॉन सीना अप्रिशिएट कर रहे हैं एज को, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उनकी आंखों में आंसू भी आ गए। तो आप मतलब यहाँ पे वो ये तारीफें कर रहे थे एज की कि कैसे बंदा जो है कितना ज़्यादा डेडिकेटेड रहता है चीज़ों के लिए और वो कितना सच में अच्छे मायनों में अच्छा इंसान है। इससे वैसे हमको ये बात भी पता चलती है कि एज और जॉन सीना की जो यारी है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। क्या Roman Reigns ब्रूनो सैमार्टिनो का रिकॉर्ड तोड़ के 2031 तक चैंपियन रहने वाले हैं? इसके साथ साथ जो हमने Asli Akhada पॉडकास्ट में आपसे कहा था कि भाई कमेंट करो, तो बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों ने लिए हैं, वो क्यू एन एपिसोड ऑलरेडी आ गया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत सारे क्वेश्चंस अलग अलग तरीके के, डेफिनेटली आप लोग उसको एंजॉय करोगे और क्या पता आपको क्वेश्चन पिक किया हो तो डिस्क्रिप्शन जाके जरूर सुनना, Asli Akhada on Spotify. हम चलते हैं अपनी अगली स्टोरी की तरफ और गाइस ये रिलेटेड है ब्रॉन स्ट्रोमैन से। ब्रॉन स्ट्रोमैन ने बात रिवील करी कि भाई उनका जो लेग है वो 15% पैरालाइज्ड हो चुका है और वो वैसे ही चल रहा है इस समय। ये बात उन्होंने बताया कि मेरे पता नहीं पैर बड़े अजीब से, राइट लेग की उन्होंने बात करी और वो ये कहते हैं कि इस वजह से उनको अपने जो जूते हैं उनका भी अच्छे सिलेक्शन करना पड़ा ताकि वो उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथ दे सके। तो भाई पता नहीं क्या क्या प्रॉब्लम चलती रहती है इन सुपरस्टार्स के साथ में। अभी मैंने आपको ये बताया था कि नेक फ्यूजन वाली सर्जरी से भी वो गुजर रहे हैं और अब उनकी रिकवरी जो है वो शुरू हो रही है, जिसको रिकवरी करने में भी काफ़ी टाइम लगेगा। तो होपफुली चीज़ें सही हो जाएं ब्रॉन स्ट्रोमैन के साथ में। लेकिन ये जान के मुझे तो हैरानी हुई कि 15% उनका जो पैर है वो पैरालाइज्ड है भाई। अगली स्टोरी Seth Rollins से रिलेटेड है और wwe ने 7 जुलाई का जो स्मैकडाउन का एडिशन होने वाला है New York Madison Square garden से, वहां पर Seth Rollins का वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए मैच ऑफिशियल कर दिया है अगेंस्ट डेमियन प्रीस्ट। यानी Seth Rollins स्मैकडाउन के एपिसोड में आके डेमियन प्रीस्ट के सामने अपनी वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे। अगेन वही बात आ रही है यहाँ पे कि जो wwe का ड्राफ्ट है वो तेल लेने गया, क्योंकि जब सुपरस्टार एक दूसरे ब्रांड पर भी आ जा रहे हैं। लेकिन खैर wwe इस चीज़ को अब यूज़ करने वाली है क्योंकि उनको पता है भाई अगर उनको किसी उनको किसी सुपरस्टार को किसी शो में लाना और वो ज़रूरी है तो वो करेंगे, वो ज़्यादा इसके बारे में ध्यान नहीं देंगे। आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये Roman reigns के कैरेक्टर चेंज से रिलेटेड है। हमने देखा था कि अब से कुछ साल पहले बिग डॉग से Roman reigns बने थे ट्राइबल चीफ। तो इसके बारे में पॉल हेमन ने बात करते हुए ये कहा कि एक्चुअल में कौन वो बंदा था जिन्होंने इस चीज़ को किया और कौन, कौन इस आइडिया के साथ आया। तो उन्होंने वो नाम लिया विंस मैकमैन का कि विंस मैकमैन आते हैं हमारे पास और फिर जाके हम लोगों ने चीज़ें सेटल करी। हालांकि ऐसा भी कहना नहीं था पॉल हेमन का कि सब कुछ इसमें विंस मैकमैन का इनपुट था। इवन उन्होंने ये भी कहा कि Roman reigns खुद भी इस चीज़ से काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो गए थे, वो काफ़ी ज़्यादा डिससेटिस्फैक्शन में थे जैसा उनका बिग डॉग वाला कैरेक्टर चल रहा था और Roman reigns को खुद इस चीज़ की ज़रूरत थी। इवन Roman reigns के प्लान में पहले से ये था कि अब जब वो दोबारा से wwe में वापस जाएंगे तो वो वैसे तो नहीं जाने वाले जैसा वो अब तक wwe में अपना रन देख चुके हैं। और इवेंचुअली जब बैठ के सारी बातें हुई तो फिर वो चीज़ हम लोगों ने देखी जो कि आज तक क्राउड को एंटरटेन कर रही है और Roman Reigns 1000 डेज से भी ज़्यादा हो चुके हैं आपके सामने चैंपियन। एपिसोड जरूर जाके गाइस आप लोग सुनना, Asli Akhada on Spotify, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो। And see you guys in my next video.